हेलो वाईज मेरे नाम है साजी सेफी और मेरे चैनल वाइब क्लिक में मैं आप सभी का तही दिल से वेलकम करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme के एक ऐसे फीचर्स के बारे में बताऊंगा जो की काफी बढ़े फीचर्स है और इस फीचर्स का इस्तिमाल अगर आप करते हैं तो चलिए दोस्तों आप वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा की दोस्तों आप यहां गोड़ सा देखें मेरे पास यहां Realme 3 Pro और Realme U1 है और आज की इस वीडियो में मैं आपको Realme 3 Pro से Realme U1 के अंदर डेटा ट्रांसफर करके दिखाऊंगा बिना किसी थर्ड वार्डी एप्लिकेशन के दोस्तों इस एप्लिकेशन का इस्तेमाल यानि की इस फीचर्स का यूज आप के वल Realme के ही फॉन्स के अंदर कर सकते हैं अगर आप Realme के अलावा किसी दूसरे फॉन के अंदर फाइल को ट्रांसफर करते हैं तो आप इस फीचर्स को यूज नहीं कर सकते हैं तो चलिए खरे दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि वह कौन सा फीचर्स है और इसका यूज हम किस तरह से कर सकते हैं तो जयसा कि दोस्तो आप यहां गौर से देखें जह आप यहां नोटिफिकेशन पैनल को नीचे स्कॉल करते हैं तो यहां आप बहुत करने के बाद यहां आपको यहां आपको रियल्मी शेयर के नाम से एक आपशन देखने को मिल जाता है। अगर आपको यह AuPTION आपकी फ़ोन नहीं मिलता तो आप इस त्रह से यहां से is। सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि Find कर सकते हैं। simply आपको करना क्या है का यहान कि रियलमी यू यूवण के ंदर DATO. यानि कि जो files हैं उनको receive करना चाहता हूँ तो simply मुझे करना क्या होगा यहां realme share जो है इसको यहां से select करना है and select करने के बाद इसको यहां से enable करना है जैसा कि दोस्तों आप यहां गोर से देखे हैं मैंने फिलाल इसको यहां enable कर दिया अब यहां दोस्तों आप नेक्स्ट इस step में आपको करना क्या है आपको यहां जो है अपने दूसरे fonts में आना है और दूसरे fonts में आने के बाद file को select करना है चलिए खर यहां से मैं आपको दिखाता हूँ जैसा for example के लिए मैं यहां से इस file को यहां से select करता हूँ और इसे अपने realme U1 के अंदर transfer करता हूँ तो यहां जैसी मैं इसको select करता हूँ तो select करने के बाद यहां आपको send का एक option देखने को मिलेगा तो simply आपको करना क्या है send पे click करना है और जैसी दोस्तों आप send पे click करते हैं तो यहां आपको सब सब उपर top बे realme share का एक option देखने को मिल जाएगा simply आपको करना क्या है यहां इस पे click करना है और जैसी दोस्तों आप इस पे click करते हैं तो click करने के बाद यहां simply आप और से देखें जो मेरे realme U1 का model है वो मुझे यहां show हो रहा है तो simply आपको करना क्या है यहां realme U1 को select करना है यानि कि जो भी realme का fonts है जिसमें आप file transfer करना चाहते हैं आपको simply उससे select करना है और उसके बाद यहां आपके दूसरे fonts के अंदर एक pop-up show होगा जिसमें आपको decline और accept का option show होगा तो simply आपको करना क्या है accept क्लिक करना है और जैसी दोस्तों आप accept क्लिक करते हैं तो यहां आपकी जो file है वो successfully transfer हो जाएगी अब अगर आप चाहें तो यहां से उसको view भी कर सकते हैं जैसा कि दोस्तों आप यहां और से देखें हमारी फाइल जो है transfer करना चाहते हैं अपने Realme के किसी भी phones के अंदर तो आपको simply करना क्या है आपको उसे select करना है और उसे select करने के बाद simply आपको share का एक option है आपको उसे search करना है और जैसी आप उसको search करते हैं तो यहां आप बहुत से देखें जो आपका Realme U1 का model है आपको यहां पहले से show होगा तो simply आपको करना क्या है इसको यहां से select करना है और जैसी इसको आप select करते हैं तो यहां आपके सामने फिर से वही pop-up window आजाएगी तो simply आपको यहां accept करना है और accept करने के बाद यहां आपकी जो file है आपके phone के अंदर transfer होना start हो जाएगी तो दोस्तों यह काम आप Realme के किसी भी phone से किसी भी phone के अंदर कर सकते हैं जो की काफी बढ़िया features है और यहां दोस्तों सबसे खास बात यह है कि यहां जो transferring speed होती है वो काफी बढ़िया speed होती है और यहां आपको जैसा कि आपको पता है share rate के अंदर काफी सारे हमें जो है ads देखने को मिलते हैं बर यहां Realme के phones के अंदर हमें किसी भी प्रकार के share rate या किसी भी third party application को install करने की जरूरत नहीं है और नहीं हमें किसी भी प्रकार की कोई भी ads की अब कोई भी problem होगी जब हम इस application यानि जब इस features को हम Realme के phones के अंदर use करेंगे तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीस आप इस वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल ना भूना तो चलिए फिलाले इस वीडियो को फिनिश करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़धार वीडियो के साथ